आज किचन में बन रहा है एक स्पेशल स्नैक जिसे कहते हैं Potato Bites या Potato Tots. घर पे बनने वाला ये मज़ेदार स्नैक आसानी से कम से कम इंग्रेडिएंट से बनाया जाता है। इतना कुरकुरा है, इतना टेस्टी है कि सब खाते रह जाते हैं इसको। देखिए, देखने में लग रहे हैं ना मज़ेदार मार्केट स्टाइल जैसे Potato Tots. इसे सही तरीके से बनाने के लिए एक अनोखा तरीका है जो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें और मैं इस रेसिपी के एंड में शेयर करूँगी कि मैंने कौन सा ऐसा मसाला डाला कि जिससे टेस्ट तीन गुना हो गया। Potato Tots बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं ढाई सौ ग्राम पोटैटो। इसे मैं छील लूँगी पीलर की मदद से। आपके पास पीलर नहीं है तो आप नाइफ भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको पील करते ही पानी में भिगो दीजिएगा ताकि ये काले ना हो। जब सारे आलू पील हो जाएं तो हम एक एक करके आलू को कट करेंगे। ये स्नैक इतना इजी है बनाना और इजी टू स्टोर है कि तीन महीने के लिए आप इसे फ्रीज़र में स्टोर करके रख दें और जब मन चाहा निकालें और तलें और सर्व करें। सारे पटाटोज़ इस तरीके से कट करके पानी में डाल दें। एक पतीले में पानी डाल के बॉईल करने रख दें और ये सारे आलू जो हमने काटे थे वो इसमें ऐड कर दें। इसे थर्टी परसेंट तक कुक करना है, इससे ज़्यादा कुक नहीं करना। मैं आपको इसमें बताऊंगी कैसे पता लगेगा कि ये सही तरीके से कुक हुए हैं या नहीं। हाई फ्लेम पर इसे कुक करेंगे और इसको बीच-बीच में स्टर करते रहेंगे। इसको चेक करने के लिए एक आलू का पीस लेंगे और इसके अंदर फोक डालेंगे तो देखेंगे आप अंदर से सॉफ्ट हो चुका होगा और बाहर से हार्ड रहेगा। तो मतलब ये सही टाइम है, कुक हो चुका है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे। स्ट्रेनर की मदद से इसे छान लेंगे इसका कुकिंग प्रोसेस रोकने के लिए। अब जिस वेसल में पानी स्ट्रेन हुआ है उसे हटा देंगे ताकि ये गर्म ना होता रहे। ध्यान रखिएगा सिर्फ थर्टी परसेंट कुक करना है, इससे ज़्यादा कुक नहीं करना। इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इन पीसेस को थोड़ा दरदरा करना है, तो मैं यहाँ पे फॉक का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको दरदरा करना है, ज़्यादा पीसना नहीं है। या फिर जिसके पास चॉपर है तो उससे बढ़िया कोई चीज़ ही नहीं है। सारे आलू एक ही बारी में चॉप हो जाएंगे। चॉपर में सारे आलू को डाल के बस एक दो पल्स, मतलब एक दो बारी बस चॉपर को चलाएंगे तो ये बिल्कुल दरदरे पिस जाएंगे। ज़्यादा नहीं चलाना, बस एक दो पल्स और ये रेडी है हमारे। देखिए आलू बिल्कुल दरदरे पिसे हैं, ना ज़्यादा ना कम। अब एक बाउल लेंगे और ये सारे जो आलू हमने दरदरे पीसे हैं उसको डाल देंगे। साथ ही साथ डालेंगे एक चौथाई टीस्पून Kali Mirch, आधा टीस्पून के करीब नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये Potato Bites अगर आप सिर्फ Kali Mirch और नमक डाल के भी बनाएंगे ना तो इतने टेस्टी बनेंगे, सब खाते रह जाएंगे। पर इसका टेस्ट डबल करने के लिए मैं यहाँ पे और भी मसाले ऐड करूँगी। आधा टीस्पून Oregano, थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया, साथ ही साथ इसमें बाइंडिंग के लिए डालेंगे डेढ़ टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है तो इसकी जगह आप चावल का आटा भी ले सकते हैं या अरारोट पाउडर या मैदा। अब इसमें चीज़ी चीज़ी फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे ग्रेट करके डाल रही हूँ दो क्यूब्स चीज़ की।
यानी कि ढाई टेबल स्पून के करीब चीज़। ये मैंने जो अमूल के चीज़ क्यूब्स आते हैं ना, वो लिए हैं। आप इसकी जगह मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अगर आपको थोड़ा स्पाइसी पसंद है तो आप इसमें चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं और ग्रीन चिली चॉप करके भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो जाएँ। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है दोस्तों। पिक्चर अभी बाकी है क्योंकि मुझे अभी बताना है आपको कि कौन सा ऐसा मसाला है जो मैंने इस पर डाला है, जिससे इसका टेस्ट तीन गुना हो गया है। उससे पहले इसे शेप कर लेते हैं, हल्का सा ऑयल लगाएँगे हाथ पे और थोड़ा सा ही आलू का मिक्सचर लेंगे और उसे सिलेंड्रिकल की शेप में शेप करेंगे। जैसे इस वीडियो में मैं आपको करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही। थोड़ा सा पोर्शन लेना है और हल्के से इसको प्रेशर करते हुए सिलेंड्रिकल की शेप देनी है। इसी तरीके को फॉलो करते हुए बाकी सारा मिक्सचर भी ऐसे ही सिलेंड्रिकल शेप में शेप कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में ऑयल डालेंगे और उसे गरम करेंगे हाई फ्लेम पर। तेल अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें एक एक करके potato tots डाल देंगे और इसे फ्राई करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। और जैसे ही आप देखेंगे कि लाइट गोल्डन कलर सा आने लग गया है तो फ्लेम को लो कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए और सिकने देंगे। कलर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन सा आ गया, आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से सिके हैं और इसको अब कढ़ाई से निकालेंगे और बढ़िया से सर्व करेंगे। स्पेशल तरीके से बनाई गई स्नैक को ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स कि कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। उससे पहले मैं सस्पेंस खोलने जा रही हूँ और बताऊंगी कि कौन सा मसाला मैंने यूज़ किया है इस रेसिपी में जिसने इसका टेस्ट ट्रिपल कर दिया। तो वो मसाला है चाट मसाला। तो सर्व करते समय चाट मसाला डालना मत भूलना। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया टेस्टी टेस्टी Snacks के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.